हाय गाइस, ये है मेरी Urban Cruiser 2022। इसके अंदर मैं इंस्टॉल करने वाला हूँ atmosphere lights. आपने ये वाली एटमॉस्फेयर लाइट देखी होंगी, मैं कश्मीरी गेट से लाया हूँ दो सौ साठ रुपये की। सो आज हम इसमें ये इंस्टॉल करने वाले हैं and that too without using the cigarette lighter. इसके बिना हम इसके अंदर डायरेक्ट कनेक्शन करने वाले हैं and without any wire cutting या वारंटी अवॉइड करें। So let's get started. So guys, for this project हमें चाहिए एक Fuse Tap वायर। ये आपको किसी भी ऑटोमोबाइल शॉप पे मिल जाएगी, करोल बाग, कश्मीरी गेट, दिल्ली वालों के लिए बहुत ईजीली ये मिल जाएगा। साथ में हमें चाहिए फ्लैट हेड स्क्रू ड्राइवर। अब हम ये जो आपके सिगरेट लाइटर में लगता है, यहाँ से इस तार को काट के इससे कनेक्ट करेंगे और ये हमारा जाएगा फ्यूज़ बॉक्स में। सो, आगे कंटिन्यू करता हूँ मैं। सो गाइस, जब आप इस वायर को पील करेंगे इसमें से दो तारें निकलेंगी, एक आपकी लगेगी अर्थ वायर और दूसरी आपकी कनेक्ट होगी Fuse Tap से। मैं आपको एक बार इसको कनेक्ट करके शो करता हूँ। So guys, as you can see, मैंने तार एक्सटेंड कर लिया है। ये वाला जो एक उसका वायर थी वो लग गई मेरे Fuse Tap से, दूसरी वायर मैंने इस थिम्बल से कनेक्ट कर दी है, ये हमारी अर्थ की वायर है एंड ये हमारी कनेक्ट होगी एटमॉस्फेयर लाइट से। तो मैं आपको Fuse Tap एक बार अंदर कनेक्ट करके पूरा लेआउट शो करता हूँ। सो गाइस, यहाँ पे है इसका फ्यूज़ बॉक्स। हमें इसके लिए ये एक पुल टैब है, ये एंड सेकंड वन ये, ये हमें खोलना है, फिर हमको फ्यूज़ बॉक्स मिल जाएगा। मैं ये खोल के फिर कंटिन्यू करता हूँ। सो गाइस, ये तीन पुल टैब्स हैं, ये निकाले हैं एंड ये कवर बाहर आ गया है और ये रहा हमारा फ्यूज़ बॉक्स। ये भी बहुत आराम से खुल जाएगा। सो गाइस, ये है हमारा फ्यूज़ बॉक्स। इसके अंदर आप बीच में देख सकते हैं ये वाला खाली जो दो हैं हमारे पास, हम दोनों में से कोई भी यूज़ कर सकते हैं Fuse Tap लगाने के लिए। ये ब्लैंक फ्यूज़ है एक्सेसरीज़ लगाने के लिए, तो आप इनको बिना किसी प्रॉब्लम के यूज़ कर सकते हैं। इससे आपकी कोई वारंटी अवॉइड नहीं होगी। तो guys, just to show you, मैंने आपको बताया था कि ये दो हैं 25 और 26 जो हमारे ब्लैंक फ्यूज़ेस हैं, ये देख लीजिए आप। इसी के अंदर हम अपना Fuse Tap ये जो है ये लगाने वाले हैं और इसी से हमारी एटमॉस्फेयर लाइट चलने वाली है। सो गाइज़, ये मैंने Fuse Tap कनेक्ट कर दिया है। इसको मैंने, इसकी एक वायर मैंने कनेक्ट कर दिया एटमॉस्फेयर लाइट में, दूसरी हमारी है अर्थ की वायर, ये मैं कनेक्ट करने वाला हूँ सामने वहाँ। सो कुछ नहीं है, हमें बस ये उसके अंदर घुसा के एक दस नंबर का नट ऊपर टाइट करना है, that's it. मैं ये करके फिर आपको दिखाता हूँ।
सो गाइज मैंने अर्थ की वायर भी कनेक्ट कर दी है एंड Fuse Tap भी लग गया। और ये रही हमारी एटमॉस्फेयर लाइट। तो एक बार आप इसको टेस्ट करते हैं लगाने से पहले। सो गाइज़ एक बार आप लाइट्स को चेक कर दें। मैंने कार की इग्निशन पे लाइट्स को कनेक्ट किया है, तो ये रहा पुश बटन, ये हमारा हुआ ऑन एक्सेसरी मोड। अब ऑन करते हैं ignition. As you can see lights on हो गई हैं। सो, अब इनको इंस्टॉल करते हैं। सो गाइज़ मैंने वायरिंग लेआउट सारा भी ढंग से कर दिया है। आ, इस एटमॉस्फेयर लाइट में आपको दो छोटी वायर मिलती हैं एंड दो लंबी वायर मिलती है। लंबी वायर मैंने यहाँ से दो डाल दी हैं एंड वो यहाँ से निकल के एक यहाँ आ गई एंड दूसरी मैंने यहाँ से पीछे डाल दी है जो पीछे लगेगी। Guys same goes for here, यहाँ पे एक छोटी यहाँ पर है एंड एक सेम ऐसे ही पीछे जा रही है जो पीछे लग जाएगी। सो गाइस जैसे कि आप देख सकते हैं मैंने सारी वायर्स को इस कपड़े के साथ टाई कर दिया है। जो पीछे की वायर है वो इसके अंदर टग इन कर दिया है मैंने, प्लस ये देखिए आगे की मैंने यहाँ पे चिपकाया है। फिर उसके बाद एक वायर मेरी यहाँ से निकल गई ड्राइवर साइड की तरफ, मैं आपको वहाँ का भी एक बार शो कर देता हूँ। सो गाइस जैसे कि आप देख सकते हैं वहाँ से पैसेंजर साइड से वायर आई एंड मैंने उसको यहाँ पे क्लिप कर दिया है हमारी लाइट को। फिर और एक वायर यहाँ से आप देख सकते हैं मैंने थोड़ी सी बाहर निकालने निकाली है आपको दिखाने के लिए। ये अंदर गई, यहाँ से ये जा रही है पीछे और मैं आपको एक बार पीछे के दिखाता हूँ लाइट। सो गाइस ये है रियर का, मैंने लाइट्स को सीट के अंदर लगा दिया है and wire neatly tuck in करके यहाँ से आप जैसे कि देख सकते हैं सेम मैंने लेफ्ट हैंड साइड पे भी कर दिया। सो एक बार मैं आपको अब लाइट जला के दिखाता हूँ।
सो गाइस इसके साथ आपको एक रिमोट कंट्रोल मिल जाता है एंड इससे आप इसमें मल्टीपल कलर्स चेंज कर सकते हैं। मैं आपको एक बार इसका रिमोट दिखा देता हूँ। कुछ ऐसा इसका रिमोट मिलता है, इसमें इसमें आप डिफरेंट कलर चूज़ कर सकते हैं। मैंने अभी इसके एम्बिएंट ये लाइटों के जैसा ही कलर लगा रखा है। बाकी गाइस जब भी आप इसका इग्निशन बंद करेंगे, नीचे आप देखिएगा, नीचे जैसे ही आप इग्निशन बंद करेंगे इसकी दूसरी वाली लाइट ऑन हो जाएगी। ये देखिए आप। सो गाइस आज की वीडियो के लिए बस इतना ही। आई होप आपको ये इंस्टॉलेशन अच्छी लगी। अगर आपके पास कुछ सजेशंस हो प्लीज़ कमेंट में बताइएगा। And if you like the video please like का बटन दबाइएगा and please subscribe to my channel for more such videos. Thank you so much.